हेलो, नमस्कार दोस्तों। हो रही एस्ट्रोलॉजी या प्रश्न ज्योतिष में इस सीरीज़ को हम आगे बढ़ाएँगे आज, और आज कुछ एक प्रश्नों का और भी जवाब देने की कोशिश करेंगे। आपने मेरे सभी प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो उनमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम किस तरीके से प्रश्न कुंडली से देख सकते हैं वो मैंने आपको बताया था। अभी हम बात करने वाले हैं कुछ और प्रश्नों की, और उन प्रश्नों में जो सबसे ही एक इम्पोर्टेंट प्रश्न होता है, हालांकि ये लीगली एडवाइजेबल नहीं है आज की डेट में, सेक्स ऑफ ए चाइल्ड, कि जो बच्चा होगा वो लड़का होगा या लड़की होगा, प्रश्न एस्ट्रोलॉजी से हम कैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे डिस्क्लोज़र है कि हमें किसी को बताना नहीं है, मगर फिर भी हमें देखना आना चाहिए। As a study, as a student हम उसको कैसे देख पाएंगे। तो उसके मैं कुछ कॉम्बिनेशंस यहाँ पर बताऊंगा कि बॉय होगा या गर्ल होगी, संतान से रिलेटेड प्रश्न का जवाब हम किस तरीके से देंगे। तो ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, मगर ये मैं पहले से ही डिस्क्लोज कर रहा हूँ कि हमें इसे एनकरेज नहीं करना है, क्योंकि दोनों ही संतानें बराबर होती हैं, लड़का हो या लड़की हो। जो भी ईश्वर देता है वो हमारे पूर्व कर्मों के बेस पे देता है, तो हम चाहे कितनी भी कोशिश कर लें, जो होना है वही होगा, क्योंकि ये सब कुछ पूर्व निर्धारित है। तो अब मैं प्रश्न कुंडली पर आ जाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैं एक कॉम्बिनेशन लेता हूँ, एक चार्ट लिया हुआ है मैंने, ये एरीज लग्न की कुंडली है। इसमें सबसे पहले आपको पता होना चाहिए मस्कुलिन एंड फेमिनाइन साइन, पुरुष और स्त्री साइन। तो पुरुष जो भी राशि है मस्कुलिन या जिसे हम पुरुष राशि बोलते हैं, वो ऑड साइन होते हैं, एक, तीन, पाँच, सात और नौ, ग्यारह, ये पुरुष राशि हैं। दूसरे नंबर पे अब आ जाती है हमारी स्त्री राशियाँ। स्त्री राशि होती है दो, चार, जिन्हें समराशि बोलते हैं या इवन साइन बोलते हैं, सिक्स, एट, टेन, ट्वेल्व, ये स्त्री राशि है। तो पहले हमको दोनों राशियों के बारे में जानना है। अब जो कॉम्बिनेशंस हैं उनमें शुरू करता हूँ मैं सबसे पहले। जब लग्न जुपिटर सन एंड मून, लग्न जुपिटर सन एंड मून, जिसको हम बोलेंगे लग्न, गुरु, सूर्य और चंद्रमा ऑड साइन ऑक्यूपाई करते हो, मतलब वो एक, तीन, पाँच, सात, नौ साइन में हो और ऑड ही नवांशा में हो वो, तो बॉय बॉर्न होगा। फिर से कॉम्बिनेशन बता देता हूँ, लग्न ऑड हो, जुपिटर भी ऑड साइन में हो, सूर्य मीन सन भी ऑड साइन में हो और मून भी ऑड साइन में हो। तो in general sun and moon both, Jupiter जो पुत्र कारक है और आपका लग्न, ये चारों यदि ऑड साइन में हो तो पुत्र की प्राप्ति होती है, सन की प्राप्ति होती है और, और इनका नवांशा भी ऑड ही होना चाहिए।
और यदि ये चारों लग्न Jupiter, sun and moon even sign में हो और साथ में वो इवन नवामसा में हो तो डॉटर या पुत्री की प्राप्ति होती है, गर्ल चाइल्ड बॉर्न होता है। This the first one combination. यदि सभी डिफरेंट साइन में हो, ऐसा भी हो सकता है कि चारों के चारों सेम साइन में नहीं होंगे, ना ही इवन में होंगे, ना ही ऑड में होंगे। ज़्यादातर केसेस ऐसे मिलेंगे आपको कि लग्न जुपिटर, सन एंड मून, इनमें से हो सकता है तीन इवन साइन में हो, एक ऑड साइन में हो। आपको नवांशा भी देखना है, तब उस केस में हम मेजोरिटी देखेंगे, इनमें से ज़्यादा जिस साइन में होंगे। ज़्यादा यदि आपके ऑड साइन में है तो हम कहेंगे पुत्र प्राप्ति होगी, और ज़्यादा इवन साइन में तो हम कहेंगे गर्ल चाइल्ड बॉर्न होगा। So this is the first combination. Second combination की मैं बात करूंगा, Sun and Jupiter in odd sign. अब यहाँ पे केवल दो ले लिए, सन एंड जुपिटर, तो मेल होता है। Sun and Jupiter in odd sign, ये एक अलग से कॉम्बिनेशन है, तब मेल अब बॉर्न होता है चाइल्ड। ऐसे ही यदि मून, वीनस एंड मार्स, चंद्रमा, शुक्र, ये दोनों आपके स्त्री प्लेनेट है, female planet, and Mars even sign में हो तो फीमेल बॉर्न होती है। Sun and Jupiter in odd sign तो मेल होगा, Moon, Venus and Mars in even sign तो फीमेल होगी। अब कई चार्ट ऐसे हो सकते हैं कि वह एक ही चार्ट के अंदर सन एंड जुपिटर तो ऑड साइन में आ रहे हैं, Moon, Venus and Mars even sign में आ रहे हैं, तब हम कुछ प्रेडिक्शन नहीं दे पाएंगे। मगर यदि ये क्लियर कट ये कॉम्बिनेशन आपको नजर आ रहे हैं कि Sun and Jupiter in odd sign, तो पॉसिबिलिटी है वहाँ पे मेल चाइल्ड की, Moon, Venus and Mars in even sign then female child की तो पॉसिबिलिटी होगी। थर्ड कॉम्बिनेशन लगा के देखा है मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट है, लगता भी है ये। Saturn in odd houses, house है ध्यान रखना है, gives male child and even houses gives female child. तो आप इमीडिएटली देखना चाहते हैं, प्रश्न कुंडली कोई भी आया, नेटिव बॉय होगा या गर्ल होगी, आप उसे देखना चाहते हैं, बताना नहीं है, मैं पहले ही एडवाइस कर चुका हूँ। तो सैटर्न यदि ऑड हाउसेज में है तो आप कहेंगे बॉय बॉर्न होगा, और सैटर्न इवन हाउसेज में है तो फीमेल चाइल्ड होगा। मगर ये ध्यान रखना है कि सैटर्न जब भी लग्न में हो, शनि जब भी लग्न में हो तो वो फीमेल चाइल्ड ही देता है। When Saturn is in lagna तो फीमेल चाइल्ड होगा। और ये एक वैसा भी कॉम्बिनेशन है, मैं आपको एडिशनली बता देता हूँ। आप कुछ चार्ट पे लगाएंगे तो ज़्यादातर चार्ट पे लग जाएगा। जिनकी लग्न में शनि होता है उनकी पहली संतान नॉर्मली गर्ल चाइल्ड होती है।
अब आ जाते हैं हम फोर्थ कॉम्बिनेशन पे। ये प्रश्न की बात कर रहे हैं हम, not Parashari. Moon in odd sign, moon odd sign में एंड हैविंग इस साल with masculine planets. Masculine planets हो जाते हैं आपके सूर्य, जुपिटर, दोनों हो गए मार्स। जब मून यदि ऑड साइन में हो और सूर्य, गुरु और मंगल के साथ इस साल बना रहा हो तो मेल चाइल्ड होता है। Moon in even sign, moon even sign में हो और वो फीमेल प्लैनेट्स के साथ इस साल बना रहा हो। फीमेल प्लैनेट्स का मतलब हो गया मून एंड वीनस, तो गर्ल चाइल्ड होता है। तो मून का फिर से मैं कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ, मून इन ऑड साइन, एक तीन पाँच सात नौ राशियों में हो मून, और वो इस साल मस्कुलाइन या मेल प्लैनेट्स या पुरुष प्लैनेट्स के साथ इस साल बना रहा हो। पुरुष प्लैनेट हो जाते हैं आपके सूर्य, मंगल और गुरु, तो मेल चाइल्ड होता है। Moon in second one even sign में हो एंड हैविंग इस साल with feminine planets, feminine planets mean स्त्री प्लैनेट आपका चंद्रमा और शुक्र के साथ इस साल बना रहा हो इवन साइन में रहकर, तो पुत्री या गर्ल चाइल्ड होता है। Fifth one combination and last combination in this. Fifth combination है हमारा stronger Jupiter and Venus in odd sign, मतलब जुपिटर और वीनस दोनों शुभ ग्रह ऑड साइन में होने चाहिए स्ट्रोंग होकर, तो मेल चाइल्ड देते हैं वो। बृहस्पति और शुक्र दोनों यदि स्ट्रोंग है और ऑड साइन में है, मस्कुलिन साइन में है, तो वो मेल चाइल्ड देते हैं। Further Jupiter Mars and moon, Jupiter Mars and moon in even sign female child देते हैं। अब तो Jupiter and Jupiter male child के भी कॉम्बिनेशन में, मगर स्ट्रोंग होके जुपिटर और वीनस दोनों ही जब ऑड साइन में है तो मेल चाइल्ड मिलेगा। मगर जुपिटर मार्स एंड मून ये तीनों यदि इवन साइन में आ जाए तो फीमेल चाइल्ड मिलेगा। So these are the combinations for male और फीमेल चाइल्ड। अब मैं जो नेक्स्ट केस बताने वाला हूँ, डिस्कस करूँगा यहाँ पर, तो नेक्स्ट हम केस डिस्कस करेंगे कोर्ट केसेस से रिलेटेड। तो कोर्ट केसेस से रिलेटेड हमारा नेक्स्ट प्रश्न होगा। तो ये प्रश्न है आपका defeat in court cases, क्या कॉम्बिनेशन है। कोई भी क्वेरिस्ट आपका आ रहा है, क्वेश्चनर आपके पास आ रहा है और वो कोर्ट केसेस में डिफीट होगा, हार जाएगा, इस कॉम्बिनेशन को आपको लगाना है। तो इस कॉम्बिनेशन को हम किस तरीके से लगाएंगे, कौन कौन सी चीज़ें इसके अंदर हमने देखनी है। तो केंद्र में मैं कोर्ट केसेस के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको कि कौन सा केंद्र किस कोर्ट केस को रिप्रेजेंट करता है। तो क्वेरिस्ट को आपका लग्न रिप्रेजेंट करती है और उसके अपोनेंट को सेवेंथ हाउस रिप्रेजेंट करता है।
लग्न आपके क्वेरीज को रिप्रेजेंट करेगी और अपोजिशन को सेवेंथ हाउस रिप्रेजेंट करेगा। तो कोर्ट केसेस के केस में जब अभी हमें देखना है तो आप जो नेटिव है आपका क्वेश्चन लेकर आ रहा है उसको लग्न रिप्रेजेंट करेगी और सेवेंथ हाउस उसके अपोजिट पार्टी को रिप्रेजेंट करेगा। That we have already done. Fourth house जज को रिप्रेजेंट करता है, वो जजमेंट को, और टेंथ हाउस जज को रिप्रेजेंट करता है। अब इसमें कौन से कॉम्बिनेशन देखने हैं? Combination indicating defeat of questioner in court cases. जो क्वेरिस्ट है वो विन करेगा, जो आपके पास क्वेरी लेके आया है वो विन करेगा। यदि मेलिफिक हो लग्न में एंड बेनिफिक हो सेवेंथ हाउस में, मतलब यहाँ पे मेलिफिक बैठा हो लग्न में, मेलिफिक मीन्स मार्स आ जाए, सैटर्न आ जाए, सन को भी मान लीजिए, राहु केतु हो, और बेनिफिक सेवेंथ हाउस में बैठा हो, मेलिफिक अच्छा होता है कोर्ट केसेस विन करने के लिए। और इससे अपोजिट हो जाता है बेनिफिक, तो ये विन होने का कॉम्बिनेशन भी आप याद रख सकते हो। बेनिफिक लग्न में हो जाए और मेलिफिक सेवेंथ हाउस में हो जाए, उल्टा हो जाए कि आपका बेनिफिक लग्न में हो गया, मेलिफिक सेवेंथ हाउस में हो गया, तो इन this case जो आपके पास क्वेरिस्ट आया है, जो आपके पास याचिका लेके आया है या प्रश्न लेके आया है, वो डिफीट होगी उसकी, हार जाएगा। तो फर्स्ट वन कॉम्बिनेशन है। तो ऐसा ध्यान रखेंगे कि जो लग्न में है उसमें मेलिफिक होना उसके लिए अच्छा है, और यदि लग्न में बेनिफिक है और उसके अपोजिट में मेलिफिक है तो वो लूज करेगा। तो फर्स्ट वन कॉम्बिनेशन को मैं फिर रिपीट कर देता हूँ लूज करने का, बेनिफिक इन लग्न and malefic in seventh house. Second combination, यदि दोनों में ही मेलिफिक बैठ गया आपका, लग्न में भी मेलिफिक है और सेवेंथ में भी मेलिफिक है, तो आप कैसे देखेंगे? तो इनमें जो भी स्ट्रोंगर है उसके बेसिस पे हम डिसाइड करेंगे। यदि सेवेंथ में स्ट्रोंगर मेलिफिक है तो आपका अपोजिशन पार्टी विन करेगी। दोनों में से यदि लग्न में स्ट्रोंगर मेलिफिक है तो क्वेरिस्ट विन करेगा। थर्ड वन कॉम्बिनेशन, अब क्या करें, बोथ मेलिफिक, दोनों ही मेलिफिक है, तो और क्या देखना है आपको? पहला तो आपने देख लिया, मैंने कहा कि आपका यदि लग्न में स्ट्रोंग मेलिफिक है तो वो विन करेगा, मगर यदि सेवेंथ हाउस में स्ट्रोंग मेलिफिक है तो वो विन करेगा। अब दोनों ही मेलिफिक हो जाए तो अभी स्ट्रोंग और वीक कैसे डिसाइड करेंगे ये हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि बगैर उसके हम कुछ डिसाइड नहीं कर पाएंगे। तो स्ट्रोंग किसको माना जाएगा दोनों में से, वीक किसको माना जाएगा? तो पहला कॉम्बिनेशन है, यदि इन दोनों में से कोई रेट्रो हो जाता है तो उसे वीक माना जाएगा। वक्री जो है दोनों में से, फर्स्ट हाउस में जो प्लेनेट है, सेवेंथ हाउस में जो प्लेनेट है, तो वक्री जो होगा आपका वो वीक माना जाएगा। तो दोनों में यदि कोई वक्री हो गया तो उसको हम वीक मान लेंगे। अब सेकंड थिंग, थर्ड जो कॉम्बिनेशन है वो अब आपको देखना है, यदि दोनों में कोई भी प्लेनेट नहीं है, ऐसा तो बहुत केसेस में मिलेगा। अभी तक तो हम बात कर रहे थे कि मैलिफिक बेनिफिक आपकी लग्न और सेवेंथ हाउस में हो तो खाली भी हो सकती हैं दोनों, या कोई भी प्लेनेट हो सकता है। यदि दोनों में प्लेनेट नहीं है तो in that case what will do, दोनों में प्लेनेट नहीं है तो अब आपको लग्न लॉर्ड और सेवेंथ लॉर्ड की बात करनी है। लग्न लॉर्ड एंड सेवेंथ लॉर्ड वो तो ज़रूर होंगे ही होंगे कहीं ना कहीं, क्योंकि लग्न और सेवेंथ हाउस में प्लेनेट है तो मैंने कॉम्बिनेशन बता दिया। लग्न में मैलिफिक है, सेवेंथ में बेनिफिक है तो वो क्वेरिस्ट विन करेगा। लग्न में बेनिफिक है, सेवेंथ में मैलिफिक है तो आपकी अपोजिट पार्टी विन करेगी क्वेरिस्ट की। दोनों में मैलिफिक है तो स्ट्रोंगर मैलिफिक वाला विन के हिसाब से विन करेगा। Excuse me. Next one case, यदि दोनों में ही नहीं है तो अब आपको लग्न लॉर्ड और सेवेंथ लॉर्ड के हिसाब से देखना है। इसमें जो भी स्ट्रोंगर है, यदि सेवेंथ लॉर्ड स्ट्रोंगर है तो अपोजिशन पार्टी विन करेगी, क्वेरिस्ट लूज करेगा। लग्न लॉर्ड स्ट्रोंगर है तो आपकी क्वेरिस्ट विन करेगा। हैं दोनों मैलिफिक, ये ध्यान रखना है, दोनों मैलिफिक ही होने चाहिए, लग्न लॉर्ड एंड सेवेंथ लॉर्ड। यदि एक बेनिफिक हो गया तो वो फिर आपको अकॉर्डिंगली देखना पड़ेगा, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस कॉम्बिनेशन बताया कि लग्न लॉर्ड बेनिफिक है और सेवेंथ लॉर्ड मैलिफिक है तो फिर अपोजिशन पार्टी विन कर जाएगी। लग्न लॉर्ड मैलिफिक है और सेवेंथ लॉर्ड बेनिफिक है तो क्वेरिस्ट विन कर जाएगा। अब दोनों बेनिफिक हैं तो उनकी रिलेटिव स्ट्रेंथ देखनी पड़ेगी, मगर दोनों मैलिफिक हैं तो हम किस तरीके से देखेंगे। जो भी स्ट्रोंगर होगा, यदि लग्न लॉर्ड मैलिफिक होकर स्ट्रोंगर है तो क्वेरिस्ट विन करेगा, सेवेंथ लॉर्ड स्ट्रोंगर होकर बेनिफिक मैलिफिक है तो अपोजिट पार्टी विन करेगी। अब इन दोनों में स्ट्रेंथ हम कैसे देखेंगे, इन दोनों में से जो भी रेट्रो है वो वीक होगा, रेट्रो प्लेनेट या वक्री ग्रह वीक माना जाएगा। जो भी केंद्र में होगा लेसर लॉन्गिट्यूड के साथ, मतलब दोनों ही केंद्र में है, जिसका लॉन्गिट्यूड या डिग्रीज कम होंगी वो स्ट्रोंगर माना जाएगा, या दोनों में से एक भी केंद्र में है तो वो स्ट्रोंगर माना जाएगा। आउट ऑफ टू जो केंद्र में है वो स्ट्रोंगर माना जाएगा, दोनों ही केंद्र में है तो जिसकी डिग्री कम है वो स्ट्रोंगर माना जाएगा। तीसरा कॉम्बिनेशन है जो भी सन या सूर्य के साथ इस साल बना रहा होगा, सन के साथ इस साल बना रहा होगा, उसे हम स्ट्रोंगर मान के चलेंगे। नेक्स्ट वन आ जाएगा जो स्ट्रोंग होता है नेचुरली, या तो वो एक्सोल्टेड या उच्च का हो, ओन हाउस या स्वग्रही हो या मूल त्रिकोण साइन के अंदर हो तो वो स्ट्रॉन्ग माना जाएगा। तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ ब्रीफ में। तो पहला कॉम्बिनेशन है, यदि लग्न में मेलिफिक है और सेवेंथ हाउस में बेनिफिक है तो क्वेरिस्ट विन कर जाएगा। सेवेंथ हाउस में मेलिफिक है, लग्न में बेनिफिक है तो अपोजिट पार्टी विन कर जाएगी। दोनों में मेलिफिक है तो जो स्ट्रोंगर मेलिफिक होगा, यदि लग्न में स्ट्रोंगर मेलिफिक है तो क्वेरिस्ट विन करेगा और सेवेंथ हाउस में स्ट्रोंगर मेलिफिक है तो अपोजिट पार्टी विन करेगी। अब दोनों में ही प्लानेट नहीं है तो वो आपको लग्न लॉर्ड और सेवेंथ लॉर्ड के हिसाब से देखना है। दोनों मेलिफिक है यदि लग्न लॉर्ड और सेवेंथ लॉर्ड, तब हम देखेंगे यदि लग्न लॉर्ड स्ट्रोंग है तो क्वेरिस्ट विन करेगा और सेवेंथ लॉर्ड स्ट्रोंगर है तो अपोजिट पार्टी विन करेगी। स्ट्रेंथ दोनों की देखनी है आपको। रेट्रोग्रेड जो या वक्री है वो कमजोर होगा। जो केंद्र में है कम लॉन्गिट्यूड है, दोनों ही केंद्र में हो सकते हैं, जिसका लॉन्गिट्यूड कम है उससे स्ट्रोंग मानकर चलेंगे। जो भी सन के साथ या सूर्य के साथ इस साल योग बना रहा होगा वो स्ट्रोंग माना जाएगा दोनों में से। और जो दोनों में से कोई यदि एक अपने एक्सोल्टेड साइन में है या ओन साइन में है, खुद के साइन में है या मूल त्रिकोण राशि में है, तो वो इम्पोर्टेंट, वो स्ट्रोंगर माना जाएगा और स्ट्रोंगर will win. अब मैं आपको नेक्स्ट कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ। मैं प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था लव मैरिज के कॉम्बिनेशन। अब जो कॉम्बिनेशन मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो कॉम्बिनेशन है indicating early marriage in marriage question, कि कोई भी नेटिव आया लव मैरिज से रिलेटेड क्वेरीज लेकर आएगा और नेटिव early marriage से रिलेटेड क्वेरीज भी लेकर आ सकता है कि कब मैरिज होगी, जल्दी मैरिज होगी या नहीं होगी, तो उसके क्या कॉम्बिनेशन हैं। So again this is a very important combination. तो इसमें मैं तीन चार पॉइंट बताऊंगा एडिशनली। तो फर्स्ट वन जो कॉम्बिनेशन है मून इन, जो वहाँ पे भी लव मैरिज का भी मैंने कॉम्बिनेशन बताया था, उनमें एक early marriage का भी कॉम्बिनेशन है। मून उपचा हाउसेज में हो तीन छः दस ग्यारह एंड उसमें सेवेंथ ऐड कर दो। चंद्रमा यदि इन हाउसेज में है तो वो भी early marriage को इंडिकेट करता है। प्रश्न कुंडली में दूसरा कॉम्बिनेशन है, आप नोट कर लीजिए, moon in three six ten eleven and seventh house. Second one benefic यदि केंद्र और त्रिकोण में हो, बेनिफिक इन केंद्र एंड ट्राइन, तो बेनिफिक प्लेनेट यदि एक चार सात दस में और पाँच नौ में यदि बैठे हुए हैं तभी भी early marriage को इंडिकेट करता है वो। और थर्ड वन जो early marriage को इंडिकेट करता है वो होता है Saturn in even houses. Shani यदि इवन हाउसेज में है दो चार छः आठ दस और बारह में, वो भी early marriage को इंडिकेट करता है, सैटर्न इन इवन हाउसेस। तो इस तरीके से हम early marriage के कॉम्बिनेशंस को डिस्कस कर सकते हैं।
तो आप वॉच करते रहिएगा वीडियोस, मैं और कॉम्बिनेशंस लेके आऊँगा अपकमिंग वीडियोस में। आप अपने व्यूज़ दीजिएगा, आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। यदि आपको पसंद आ रहे हैं तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। जो फ्रेंड्स रेमेडीज़ चाहते हैं तो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें और मेरे वीडियोस को आगे बढ़ाएं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एस्ट्रोलॉजी का फ़ायदा ले सकें। धन्यवाद आप सभी का।